मानने ये इलहाबाद हैकोर्ट के द्वारा CBSC बोर्ट के द्वारा आजित की गई सीटेट डिसमबर 2022-23 के रिजल्ट जिसकी घोशना मार्च 2023 में CBSC बोर्ट के द्वारा की गई थी उसके रिजल्ट पर रोक लगा दी गई है क्या है पूरा मामला जानना और समझना आपके लिए बेहच जरूरी है अगर आप भी सिख्छा जगत से जुड़े हुए है नमस्कार दोस्तों मेरा नाम है नीरज और आप देख रहे हैं कैरियर बिट यूटिब चैनल अगर आप शेयरना पर पहली बार जेट कर रहे है तो इसको सब्सक्राइब करते हुए बेल एकिन को प्रिस करना ना भूले इसक्रिन पर आप एक आर्टिकल देख पार होंगे CTT में बियर्ड धारकों का परिडाम जारी करने पर रोक जैसा कि आपको ग्यात होगा माननी इलहाबाद हाईकोर्ट के द्वारा ही उत्तर प्रदेश में यूपिटेट के रिजल्ट पर भी रोक लगाई गई है जिसके बाद से सचिव पर इच्छा नियामक प्रादिकारी कारेले द्वारा एक पत्र जारी करते हुए सभी डायेट को उन्होंने आउगत कराया था कि माननी इलहाबाद हाईकोर्ट के फैसले के बाद से बीड़ अभीर्थो का रिजल्ट ना वित्रित किया जाए और 307 B Alert का भी अभी तक रिजल्ट वित्रित नहीं किया गया है यहाँ पर दोनों के गामन बात यह है कि दोनों के पिटिशनर्स एक ही है स्रीप्रतीक मिस्रा जी जो की योपिटेक मामले में पिटिशनर्स थे यानि कि जो भी मानिनिय सुप्रीम कोट में अभी मामला विचारा धीन है बियड अभियर्थों की पातरता के संदर में उस फैसले के अधीन हो जाएगा सीटेट का रिजल्ट मतलब कि अगर रिजल्ट का प्रियोग किया जाता है किसी भी सिक्षक भरती में तो अगर इन केस ए परिच्षा यानि CTET प्रात्मिक इस तर 2022 में सामिल बियर्ड डिग्रिधार को के परड़ाम जारी करने पर रोक लगा दी है कोट ने कहा कि बियर्ड डिग्रिधारों के के परड़ाम सुप्रीम कोट में दाखिल विशेश अनुमती याचिका पर आदेश आने के बाद ही जा जारी किया जाए यदि परड़ाम जारी भी किया जाता है तो वह विशेश याचिका के आदेश के अधीन होगा मामले में अब चार सप्ता बाद सुनवाई होगी एक बर आगे देखिए यह आदेश नियायमूर्ती स्री आशुतोस सिर्वास्तोवप ने प्रतीक मिस्रावा अन्ने की याचिका पर दिया है याचिका में केंडरिय सिक्षक पातरता परिक्षा में बीर्ड डिग्रधारकों के परड़ाम जारी करने पर रोक लगाने की मांग की गई थी याचिकी अधिवक्ता ने कोर्ट को बताया कि राजस्थान हाई कोर्ट ने National Teachers Council for Education यानि NCT के 28 उनकी अधिसूचना में सीटेट प्रातमे की स्तर में 28 डिग्रिधारकों को भी शामिल कर लिया था इसे राजस्थान हाई कोर्ट में चुनोती दी गई थी इसके बावजूद केंडरिय मादमेक सिक्षा बोर्ड द्वारा आयोजित केंडरिय सिक्षक पातरता परिक्षा प परिक्षा बागी है अब सबसे बड़ा सवाल यह आता है कि जैसे मालेजे बिहार में सातवे चर्ण की भरती होने वाली है तो उसमें बिहार में 28 वाले अभिरती भी इलिजबल है तो क्या आप वो लोग आवेदर नहीं कर पाएंगे इस सीटेट के बेस पर बिल्कुल कर प है कि जो सीटेट का रिजल्ट अगर जारी भी हो गया है तो वो इस पेसल अपील यो की गई थी मानेने सुप्रेम कोट में उसके फैसले के अधीन होगा यानि कि वो आवेदर तो कर पाएंगे लेकिन सिर्फ अंतर यह हो जाएगा कि इन केस अगर सुप्रेम कोट बिएट के एगेंश्ट में फैसला देती है तो भाविश में वो भले ही चैन की ओना हो जाए उनका चैन निरस्त कर दिया जाएगा इसी प्रकार से DSSB की वेकेंसी आनी है तो उसमें भी यहीं मामला देखने को मिलेगा इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवा भगवान करे आपका दिन शूब हो